teri meri doriyan के आज के एपिसोड में आप देखेंगे कि वीर सीरत से बोलता है कि वो साहिबा को खाने और पानी में पाउडर नहीं मिला के दे सकते क्योंकि Angad की खाने और पानी दोनों पर नज़र है। वीर उसे ये भी बोलता है कि देखते हैं कि Angad हवा पे भी नज़र रखेगा। तो सीरत पूछती है कि क्या मतलब है उसका, तो वीर बोलता है कि बस देखती जाओ। जसलीन साहिबा से बोलती है कि Angad तुम्हारी कितनी फ़िक्र करता है। साहिबा जसलीन को याद दिलाती है कि Angad ने उसे थप्पड़ मारा था, उनका डाइवोर्स भले ही ना हुआ हो लेकिन उनकी रिलेशनशिप एंड हो चुकी है। Angad को साहिबा की बहुत ज़्यादा फ़िक्र होती है, तभी उसे लैब से कॉल आता है। Angad को पता चलता है कि वो पाउडर एक इलीगल ड्रग था और उस ड्रग्स की वजह से लोगों को हेलुसिनेशंस होते हैं। इस ड्रग को लेने के बाद लोगों को बहुत प्यास लगती है और उसे ये भी बताया कि इस ड्रग से लोग एडिक्टेड हो जाते हैं। Angad साहिबा को पानी पीने से रोकता है, बोलता है कि उसकी ड्यूटी है कि वो खाने और पानी का ख्याल रखे। Angad बोलता है कि वो दूसरा पानी लेके आता है और वहाँ से चला जाता है। Angad सोचता है कि कौन है जो साहिबा को ड्रग्स दे रहा है। Angad एक आवाज़ सुनता है और अपने रूम के बाहर आता है देखने के लिए। वहीं उसे एक हुडी पहना हुआ इंसान दिखता है और Angad उसका पीछा करता है। वो इंसान बाहर चला जाता है और Angad भी उसके पीछे बाहर चला जाता है। तभी सीरत दरवाज़ा खोलती है और अंदर आने की कोशिश करती है। गैरी उससे पूछता है कि वो यहाँ क्या कर रही है, तो सीरत बोलती है कि वो साहिबा को चेक करने आई थी। तो गैरी बोलता है कि तुम ही थी ना जो साहिबा को मेंटल असाइलम भेजना चाहती थी। तभी Angad को सिक्योरिटी से पता चलता है कि कोई ना अंदर गया और ना बाहर आया। वीर सीरत से पूछता है कि काम हो गया, तो सीरत बोलती है नहीं। आगे आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि Angad को सीरत का सच पता चल जाता है और वो उसे घर से बाहर निकाल देता है। ऐसे अपडेट्स के लिए देखते रहिए Mestarlet Entertainment.